पहले करौली, फिर जोधपुर और उसके बाद भरतपुर और अब भीलवाड़ा। rajasthan की बात कर रही हूं मैं, जहां दंगे फैलाने की साजिश की गई है। हिंदू युवक की हत्या के बाद दो समुदाय आमने सामने एक बार फिर आ गए। पूरे इलाके में इस वक्त तनाव बढ़ गया है और bjp ने गहलोत सरकार पर ही सवाल उठा दिया है। पूछ लिया है कि क्या ashok gehlot तुष्टिकरण की राजनीति सिर्फ वोट के लिए कर रहे हैं, क्योंकि चुनाव भी सर पर है।
बॉडी नहीं उठेगी यहाँ से।
गहलोत सरकार फेल, हिंसा दंगा रेलम रेल। करौली, जोधपुर, भरतपुर, अब भीलवाड़ा, अमन पर दंगाइयों की चोट। एक महीने में भीलवाड़ा में दो बार दो समुदायों के बीच तनाव। एक महीने में rajasthan के 4 शहरों में दंगा और हिंसा, जो बता रहा है कि गहलोत सरकार फेल है और rajasthan में हिंसा दंगा रेलम रेल है। करौली, जोधपुर, भरतपुर के बाद अब भीलवाड़ा में दो समुदायों के बीच तनाव बढ़ गया है। यहाँ दो समुदाय आमने सामने आ गए और बवाल मचा हुआ है। बवाल की शुरुआत तब हुई जब मंगलवार रात 11 बजे muslim समुदाय के दो लोगों ने एक हिंदू युवक की चाकू मारकर हत्या कर दी। जैसे ही युवक की हत्या की खबर फैली, लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया।
मारा गया और इतना पढ़ा लिखा बच्चा कारण खाने नहीं होता दंगा, रात में बैठ जाते हैं, 500-400 जमा हो जाते हैं।
स्थानीय विधायक से लेकर bjp के कई नेता और हिंदूवादी संगठनों ने इलाके में पहुंचकर जोरदार प्रदर्शन शुरू कर दिया।
क्या आप जगाने नहीं चाहते क्या हिंदुस्तान को?
कि जो दोषी लोग हैं उनको शीघ्र गिरफ्तार करें और परिवार की जो मांग है कि उसको मुआवजा दिया जाए, दोषियों को गिरफ्तार किया जाए, तब तक बॉडी नहीं उठाई जाएगी।
हत्या के बाद पूरे भीलवाड़ा में दो समुदायों के बीच सांप्रदायिक तनाव बढ़ गया है। बाजार को बंद कर दिया गया है। हत्या के विरोध में पूरे शहर में बाइक रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया गया। दंगाई और हत्या के आरोपियों की गिरफ्तारी तक परिजनों ने शव लेने से इनकार कर दिया।